एकदम बाजार के जैसे खिली खिली सुपर टेस्टी veg chaumin आज हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। अक्सर क्या होता है कि जब भी हमें chaumin खाने का मन करता है तो हम बाज़ार से ही मंगाकर खाते हैं, लेकिन आज हम इसको घर पर बनाकर तैयार करेंगे एकदम बाज़ार के स्वाद के जैसा। तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक भगोने में हम पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। जब पानी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें chaumin ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने दो वेराइटी की chaumin यूज की है। एक बड़ा चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए हम इसको कुक कर लेंगे। तो ज़्यादा हमें chaumin को नहीं पकाना है, सिर्फ सेवेंटी परसेंट तक ही हम इसे उबालना है। अब हम इसको उतार कर छान लेंगे और छान कर एक बड़े बर्तन में हम इसको फैला देंगे। इसमें हम थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस यहीं पर रुक जाए। तो जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम यहाँ पे अगली प्रोसेस देख लेते हैं। कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और तेल को चारों तरफ फैला देंगे। यहाँ पर मैं आपको सब्जियाँ दिखा देती हूँ। सब्जियों में ली हूँ एक बड़ा लहसुन और तीन से चार हरी मिर्च को बारीक कट कर लेंगे। पत्ता गोभी, प्याज और गाजर को मैंने यहाँ पे लंबाई में बारीक में कट कर लिया है। जब तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे हरी मिर्च और लहसुन डाल देंगे। इसको 30 सेकेंड के लिए हम रोस्ट कर लेंगे ताकि लहसुन का कच्चापन निकल जाए। ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, बस इसका कच्चापन निकालना है। तो जैसे ही ये 30 सेकंड के लिए रोस्ट हो जाएगा हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी हम 15 से 20 सेकंड के लिए भून लेंगे ताकि प्याज का कच्चापन निकल जाए और ये प्याज क्रंची रहे। इसके लिए हम इसको हाई फ्लेम पर ही भूनेंगे। तो जब प्याज थोड़ा सा भून जाएगा तो हम इसमें सभी सब्जियां ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी डाला पहले, उसके बाद हम इसमें गाजर डाल देंगे। आपके पास यदि और भी कोई सब्जियां हैं तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। जैसे अगर शिमला मिर्ची है तो उसको भी पतला पतला लंबाई में कट करके आप उसको ऐड कर सकते हैं। ध्यान रहे सभी सब्जियों को हमें हाई फ्लेम पर ही भूनना है। लो फ्लेम पर भूनने से क्या होगा कि सब्जियां सॉफ्ट हो जाएंगी, जो कि किसी भी Chinese food या chaumin में अच्छे नहीं लगते हैं। इसीलिए हम इसको हाई फ्लेम पर ही भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मिनट के लिए सभी सब्जियों को हाई फ्लेम पर भून लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें सभी सॉसेस ऐड करेंगे। तो फ्लेम हमारा हाई ही रहेगा। अब हम फटाफट सॉसेस डाल देते हैं। एक बड़ा चम्मच हम इसमें रेड चिली सॉस डालेंगे, डेढ़ बड़ा चम्मच हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे और डेढ़ बड़ा चम्मच हम इसमें ग्रीन चिली सॉस ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे विनेगर ऐड किया है। टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम इसमें एक चम्मच टमाटो केचप ऐड कर देंगे। अगर आपके पास इसमें से कोई भी सॉसेस नहीं है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। यदि आपके पास शेजवान चटनी है तो एक चम्मच आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। फटाफट हम इसको मिक्स कर देंगे सभी सॉसेस को। फ्लेम हमारा हाई है, इसीलिए हम फटाफट इसको मिक्स करेंगे। जैसे ही ये सॉसेस मिक्स हो जाएंगे तो हम इसमें जो chaumin उबाल कर रखे थे वो डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर है तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं, यदि नहीं है तो काली मिर्च को कूट कर डाल सकते हैं। टेस्ट के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे।
अच्छे से इसको मिक्स करना है ताकि सभी सॉसेस और सब्जियां और chaumin अच्छे से एक दूसरे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। एक हाथ से मिलाना मुश्किल होता है, इसके लिए मैं एक हाथ से चम्मच ले लूँगी और उससे दोनों हाथ से अच्छे से मिक्स करूँगी। यदि आपसे ऐसे भी नहीं हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं कि जो रोटी सेकने वाला चिमचा होता है आप उसको अच्छे से साफ़ करके इसे मिक्स कर सकते हैं, उससे भी अच्छे से ये मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही भून लेंगे ताकि सभी सॉसेज अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे दो मिनट के लिए मैंने इसको हाई फ्लेम पर ही पका लिया है। तो देखिए ये अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।